हेलो दोस्तों, The ultimate sports में आप सभी को Abhishek sarkar का नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, एट लास्ट इंतज़ार ख़त्म हो गया है। हम मार्च महीने से इंतज़ार कर रहे हैं कि आईपीएल कब होगा, कब होगा, कब होगा, और एट लास्ट आज यानी 19 सितंबर 2020 से IPL 2020 स्टार्ट होने वाला है। और दोस्तों, आईपीएल इतिहास की दो सबसे सफल टीमें चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस के बीच पहला मैच होगा आईपीएल का अबू धाबी में, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अबू धाबी के स्टेडियम में। पहले बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। तो दोस्तों, पिच रिपोर्ट ये कहता है कि अबू धाबी की जो पिच है वो बहुत ही स्लो पिच है। यहाँ का एवरेज स्कोर है 140 से 147 तक यहाँ का एवरेज स्कोर है। और दोस्तों, यहाँ पे स्पिन बॉलर्स कमाल करते हैं और स्पिन बॉलर्स बहुत ही बढ़िया बॉलिंग करते हैं इस पिच में, क्योंकि इस पिच में बॉल ग्रिप होके आती है, बॉल थोड़ा रुक के आती है, स्लो पिच है, क्योंकि मौसम जो है काफ़ी ड्राई है। यहाँ पे 40 डिग्री सेल्सियस है, बारिश का नामो निशान नहीं है, ड्राई स्टॉर्म चलता है यहाँ पे। अभी सुबह सुबह ड्राई स्टॉर्म भी हुआ है, सैंड स्टॉर्म हुआ है थोड़ा बहुत। तो दोस्तों, बहुत ही ड्राई है, तो विकेट बिल्कुल सूखा है और दोस्तों स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं आज के मैच में फेवरेट कौन है, कौन जीत सकता है। तो अगर हम चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस दोनों के खिलाड़ियों की बात करें तो अबू धाबी में खेलने का, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में खेलने का दोनों के खिलाड़ियों के पास ज़्यादा कोई एक्सपीरियंस नहीं है। ना ही ये मुंबई इंडियंस का वानखेड़े है, ना ही चेन्नई का स्टेडियम है, किसी का ही होम ग्राउंड नहीं है ये। तो इक्वल एडवांटेजेस और इक्वल डिसएडवांटेजेस है दोनों ही टीमों के लिए। पर दोस्तों, मुंबई इंडियंस एक चीज़ में बहुत आगे है कि मुंबई इंडियंस को प्रैक्टिस करने का ज़्यादा टाइम मिला है चेन्नई सुपर किंग्स से। दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग्स जब आई, उन्होंने एक हफ़्ता क्वारंटाइन किया, उसके बाद फिर से उनको क्वारंटाइन होना पड़ा क्योंकि उनके 10 स्टाफ, चेन्नई सुपर किंग्स के 10 स्टाफ कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। और दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग्स के दो खिलाड़ी भी अनअवेलेबल हो गए, सुरेश रैना जो रीढ़ की हड्डी है सीएसके के, और दोस्तों उनके स्पिन स्टार जो कि you UAE में इस बार धमाल मचाने वाले थे हरभजन सिंह। इन दोनों के जाने से ऑब्वियसली सीएसके का मोटिवेशन तो डाउन होगा ही होगा। और दोस्तों, उनको प्रैक्टिस करने का, एटमॉस्फेयर से अप, अपने आप को तालमेल बिठाने के लिए भी उनको कम मौका मिला। तो मुंबई इंडियंस इस बात पे एज ज़रूर है मुंबई इंडियंस के पास। अब दोस्तों बात कर लेते हैं Probable 11 की, यानी चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस की Probable 11 क्या हो सकती है। तो दोस्तों, अगर हम मुंबई इंडियंस की बात करें तो Rohit Sharma, Quinton de Kock, Surya Kumar Yadav, Ishan Kishan, Kieron Pollard, Hardik Pandya, Krunal Pandya और दोस्तों Trent Boult, Coulter Nile, Rahul Chahar और जसप्रीत बुमराह हो सकते हैं इनके Probable 11। Chennai सुपर किंग्स की बात करें तो Shane Watson, Faf du Plessis, Ambati Rayudu, Kedar Jadhav, Mahendra Singh Dhoni, Ravindra Jadeja, Dwayne Bravo, Piyush Chawla, Deepak Chahar, Shardul Thakur और इमरान ताहिर इनके Probable 11 हो सकते हैं। दोस्तों ये जो मैंने आपको Probable 11 बताया है ये मेरा ओपिनियन है, मैं ये सोचता हूँ कि ये 11 हो सकता है। पर दोस्तों जब आखिरी अनाउंसमेंट होगा, फाइनल अनाउंसमेंट होगा, तब आप हमारे FACEBOOK PAGE में जाके जो फाइनल टीम है वो देख सकते हैं। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है हमारे FACEBOOK PAGE का, ज़रूर ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको आईपीएल की हर एक अपडेट मिल जाएगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं फैंटेसी लीग यानी Dream 11 की। Dream 11 में आप अगर स्मॉल लीग खेलते हैं तो आपको क्या टीम चुननी चाहिए या फिर आप चुन सकते हैं, ये मेरा ओपिनियन है, मैंने ये टीम चुनी है, आप अपनी अलग टीम चुन सकते हैं। मैं जस्ट आपको एक ओपिनियन दे रहा हूँ कि ये टीम बेहतर हो सकती है, बाकी आपकी अपनी चॉइस है, आप कुछ भी टीम सिलेक्ट कर सकते हैं। पर दोस्तों इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि वही टीम चूज़ करें जिनका खेलना ऑलमोस्ट पक्का हो उस मैच में, क्योंकि दोस्तों आपने कोई ऐसा खिलाड़ी चूज़ कर लिया स्मॉल लीग में जो कि खेलने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम है और वो ना खेले तो आपका जो पॉइंट है वो ज़ीरो हो जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ Dream 11 में आज के मैच के लिए मैंने स्मॉल लीग के लिए कौन सी टीम चुनी है। सबसे पहले विकेट कीपर की बात करें तो विकेट कीपर में मैंने चुना है महेंद्र सिंह धोनी को। महेंद्र सिंह धोनी को सबसे ज़्यादा लोगों ने विकेट कीपर चुना है, तो स्मॉल लीग के लिए महेंद्र सिंह धोनी वैसे तो मेरे हिसाब से सबसे बेहतर है, क्योंकि विकेट के पीछे सबसे ज़्यादा कैचेस, स्टंपिंग ये सब धोनी के पास ही आने वाले हैं। और दोस्तों जहां बात रही रन मारने की तो महेंद्र सिंह धोनी से बेहतर और कौन हो सकता है। आप क्विंटन डिकॉक भी चुन सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। ग्रैंड लीग में क्विंटन डिकॉक काम आएंगे क्योंकि क्विंटन डिकॉक को ग्रैंड लीग में बहुत ज़्यादा लोग नहीं चुनेंगे। तो दोस्तों अगर आप Quinton de Kock grand league में चुनते हैं तो आपको एक एज रहेगा। अगर मैं दोस्तों बैट्समैन की बात करूँ तो मैंने चार बैट्समैन चुने हैं, Rohit Sharma, Faf du Plessis, Shane Watson और सूर्य कुमार यादव। दोस्तों रोहित शर्मा तो मैंने इसलिए चुना है, आप सबको पता ही है कि रोहित शर्मा अगर खेल जाएंगे तो लंबा स्कोर ज़रूर मारेंगे। और दोस्तों ज़्यादातर चांसेस पूरी टीम में सबसे ज़्यादा चांस है कि क्लिक करे वो है रोहित शर्मा। रोहित शर्मा से बेहतर खिलाड़ी शायद ही इस टीम में कोई और हो। उसके बाद दोस्तों बात करता हूँ शेन वॉटसन की। Shane Watson Chennai Super Kings के लिए हमेशा ही अच्छा खेलते हैं। अगर दोस्तों लंबा स्कोर ना भी मारे फिर भी वो 30-40 रन की पारी तो 80% टाइम खेलते ही खेलते हैं। और दोस्तों अगर बाई चांस वो लंबा खेल जाए फिर तो आपके वारे न्यारे हैं, क्योंकि दोस्तों शेन वॉटसन आपको बहुत सारे पॉइंट्स देंगे और शेन वॉटसन बॉलिंग भी करा सकते हैं, विकेट्स भी झटक सकते हैं।
फाफ डुप्लेसिस की बात करूं तो फाफ डुप्लेसिस एक बहुत ही डिपेंडेबल खिलाड़ी है। वो स्टार्टिंग में ही आएंगे बैटिंग करने सीएसके के लिए और स्टार्टिंग में उनको उनसे ज़्यादा उम्मीदें हैं कि वो कुछ अच्छे रन बनाए। सूर्य कुमार यादव की बात करूं तो सूर्य कुमार यादव इस समय अपने सबसे अच्छे फॉर्म में है। वो अच्छी हिटिंग लगा सकते हैं, वो बॉलिंग भी करा सकते हैं और फील्डिंग तो बहुत ज़बरदस्त करते ही है। हर जगह पूरे ग्राउंड में आपको सूर्य कुमार यादव मिल जाएंगे कहीं ना कहीं, तो सूर्य कुमार यादव बहुत ही अच्छे पॉइंट्स दे सकते हैं। अगर मैं दोस्तों ऑलराउंडर्स की बात करूं तो मैंने तीन ऑलराउंडर चुने हैं, रविंद्र जडेजा, कीरन पोलार्ड और हार्दिक पांड्या। दोस्तों मैंने हार्दिक पांड्या को अपनी टीम का कैप्टन बनाया है। आप चौके ज़रूर होंगे पर ये सही है, मैंने कैप्टन बनाया है क्योंकि हार्दिक पांड्या एक तो बैटिंग, हार्दिक पांड्या की बैटिंग बहुत शानदार चल रही है। प्रैक्टिस मैचेस में हार्दिक पांड्या ने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है। तो दोस्तों हार्दिक पांड्या का चलना लगभग मे, आ, मेरे तौर से 95% तक फिक्स है कि उनका चलना ज़रूर चलेंगे वो। ऊपर से दोस्तों उनकी बॉलिंग, वो एक विकेट टेकर है और जब भी आते हैं कुछ ना कुछ विकेट तो लेके ही जाते हैं। ऊपर से फील्डिंग, तो, तो तीनों चीज़ों में हार्दिक पांड्या आपको पॉइंट्स देंगे। और तीनों में से अगर दो चीज़ दो चीज़ों में भी हार्दिक पांड्या चल जाते हैं, जो कि पूरी उम्मीद है कि वो चलेंगे, तो आपका पॉइंट्स बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और अगर वो कैप्टन हुए तो आपके पॉइंट्स डबल हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों बात करता हूँ रविंद्र जडेजा की। रविंद्र जडेजा भी आपको पता है हार्दिक पांड्या की तरह ही है, वो तीनों चीज़ों में एक्सपर्ट है, बॉलिंग, बैटिंग, फील्डिंग तीनों चीज़ों में एक्सपर्ट है। तो जडेजा को तो ऑलराउंडर में रखना बनता ही है। और कीरन पोलार्ड को इसलिए लिया है क्योंकि CPL 2020 में टीकेआर के कैप्टन थे कीरन पोलार्ड और बॉलिंग और बैटिंग दोनों से ही उन्होंने मैच जिताया है टीकेआर को, तो अपने बहुत अच्छे फॉर्म में है कीरन पोलार्ड, तो टीम में तो वो बनते हैं। अगर मैं दोस्तों बॉलिंग की बात करूँ तो बॉलिंग में मैंने तीन बॉलर लिए हैं, दीपक चहर, पीयूष चावला और जसप्रीत बुमराह। जसप्रीत बुमराह तो खैर किसी भी टीम में होंगे क्योंकि वो एक विकेट टेकर है और उनको खेलना बहुत मुश्किल है। दीपक चहर यंग फास्ट बॉलर और वो अपने बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, प्रैक्टिस मैचेस में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया है दीपक चहर ने। पीयूष चावला, पीयूष चावला ने आईपीएल में हमेशा से अच्छा परफॉर्मेंस किया है केकेआर के लिए और ये ट्रैक जो है वो स्पिनर का ट्रैक है, तो पीयूष चावला बहुत ही अच्छे साबित हो सकते हैं। आप इमरान ताहिर भी ले सकते हैं पीयूष चावला की जगह या दीपक चहर की जगह, क्योंकि ये स्पिनिंग ट्रैक है, यहाँ पे स्पिनर्स बहुत अच्छा करने वाले हैं। तो दोस्तों ये थी मेरी Dream 11 की टीम। आपने क्या टीम चुनी है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और दोस्तों मेरी टीम का क्या रिजल्ट रहा, कौन से खिलाड़ी ने कितने पॉइंट्स दिए, ये मैं मैच के बाद 12 से 12:30 के बीच आपको आके बताऊंगा, वीडियो में मैं डालूंगा। तो दोस्तों आईपीएल से रिलेटेड हर एक मैच का डिटेल एनालिसिस जानने के लिए, Dream 11 Team जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद दोस्तों।